नमस्कार, Hot Topic में आपका स्वागत है। मैं हूं Akhilesh Sharma. BJP संगठन में फेरबदल की बहुप्रतीक्षित प्रक्रिया आखिरकार शुरू हो गई है। शुरुआत चार राज्यों में नए अध्यक्षों की आज नियुक्ति से हुई। आज BJP ने तेलंगाना, पंजाब, झारखंड और आंध्र प्रदेश में नए अध्यक्ष नियुक्त किए हैं। बात तेलंगाना की करें तो वहां पर केंद्रीय मंत्री G Kishan Reddy को BJP ने अपना नया प्रदेश अध्यक्ष बनाया है, बंडी संजय की जगह। वहीं पंजाब की बात करें तो अश्विनी शर्मा की जगह पूर्व कांग्रेस नेता सुनील जाखड़ को BJP ने वहां पर अपना प्रदेश अध्यक्ष बनाया है। झारखंड में पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी को यह जिम्मेदारी दी गई है। वहीं आंध्र प्रदेश में BJP के राष्ट्रीय महासचिव डी पुरंदेश्वरी को प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इसके साथ ही तेलंगाना, जहां पर कि इस साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, राज्य चुनाव प्रबंधन समिति का अध्यक्ष एटेला राजेंद्रन को नियुक्त किया गया है। इसी तरह आंध्र प्रदेश में पूर्व मुख्यमंत्री किरण कुमार रेड्डी को अब BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का सदस्य भी नियुक्त किया गया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण आज नियुक्तियां और फैसले BJP की ओर से किए गए हैं। लेकिन जो नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं, इसके पीछे क्या गणित है, क्या रणनीति है, क्या सोच है BJP की, यह समझने का प्रयास करते हैं। दरअसल इनमें चुनावी प्रदेश भी है और इस साल के अंत में चुनाव है। जिस तरह की तेलंगाना का हमने नाम लिया, वहां पर इस साल के अंत में चुनाव होने जा रहा है। लोकसभा में वहां पर तेलंगाना की अगर बात करें तो BJP की ताकत बढ़ी है। तेलंगाना में BJP ने पिछली बार लोकसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन किया था और आज की तारीख में बीआरएस के मुकाबले कांग्रेस को पीछे धकेलकर बड़ी ताकत बनने का प्रयास BJP कर रही है। तो जो नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं G Kishan Reddy, इन्हें कमान क्यों दी है तेलंगाना की, ये भी देख लेते हैं। क्योंकि G Kishan Reddy जो है अविभाजित आंध्र प्रदेश में BJP के अध्यक्ष रहे हैं, काफी तेज तर्रार माने जाते हैं। केंद्रीय मंत्री के कामकाज के तौर पर भी उन्होंने अपनी छाप छोड़ी है। जो पूर्व अध्यक्ष थे, जिनकी जगह इन्हें बनाया गया है बंडी संजय, उनका एटीला राजेंद्रन से अनबन थी और कर्नाटक विधानसभा चुनाव के बाद से ही दो बार दिल्ली आकर राजेंद्रन यहां पर बंडी संजय की शिकायत कर चुके थे। तो इस तरह से अब G Kishan Reddy का नाम यहां पर समझौते के तौर पर सामने आया है। इसी तरह जो हमने जिक्र किया कि राजेंद्रन को आखिर क्यों जिम्मेदारी दी गई है, नई जो चुनाव समिति बनाई गई है उसके लिए अध्यक्ष राजेंद्रन को नियुक्त किया गया है। वो कांग्रेस से BJP में आए हैं, जनाधार वाले ताकतवर नेता माने जाते हैं। कर्नाटक में BJP की हार के बाद उन्होंने यहां दिल्ली आकर पार्टी आलाकमान को चेताया भी था, कहा था कि तेलंगाना में जिस तरह से पार्टी का विस्तार होना चाहिए था वैसा हो नहीं पा रहा है। इसी के बाद BJP ने यह फैसला किया है। बंडी संजय जो कि पूर्व अध्यक्ष थे, उनसे इनकी अनबन भी थी और उनकी कार्यशैली की शिकायत भी यहाँ पर वो कर चुके थे। अब जबकि उन्हें चुनाव समिति का अध्यक्ष बना दिया गया है, कांग्रेस से कुछ और ताकतवर नेताओं को वो BJP के पाले में ला सकते हैं। झारखंड की बात कर लेते हैं कि वहां पर आखिर क्यों बाबूलाल मरांडी को चुना BJP ने अपने प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर। BJP के पहले मुख्यमंत्री थे बाबूलाल मरांडी।
लेकिन आला कमान से इनकी अनबन हुई थी। उसके बाद इन्हें मुख्यमंत्री पद से भी हटाया गया था और बाद में इन्होंने BJP भी छोड़ दी थी। वापस आए, लेकिन उससे पहले जब गए थे तो BJP को इससे नुकसान भी उठाना पड़ा था। अभी काफी लंबे समय से BJP ने उन्हें अपने विधायक दल का नेता चुना हुआ है, लेकिन विधानसभा में बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष का दर्जा नहीं मिला है क्योंकि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन की एक पिटीशन स्पीकर के पास है। और शायद यही कारण है कि BJP ने अब उन्हें यह बड़ी जिम्मेदारी दी है ताकि वो प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर संगठन की एक बड़ी भूमिका निभा सके। आपको बता दें कि हेमंत सोरेन और बाबूलाल मरांडी दोनों ही संथाल समुदाय से आते हैं और ताकतवर आदिवासी नेता माने जाते हैं और इसीलिए BJP को लगता है कि बाबूलाल मरांडी के बनाने से उसे यहाँ पर फायदा मिलेगा। पंजाब की बात कर लेते हैं कि पंजाब में BJP ने सुनील जाखड़ को क्यों ये जिम्मेदारी दी है। अकाली दल के से अलग होने के बाद BJP वहां पर अपनी ताकत बढ़ाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि अकाली दल के साथ गठबंधन में रहते हुए BJP हमेशा पंजाब में जूनियर पार्टनर के तौर पर काम करती रही थी। सुनील जाखड़ कुछ दिनों पहले ही कांग्रेस से BJP में आए हैं, ताकतवर किसान जाट नेता हैं। और इसके साथ साथ ये भी बता दें कि इनके पिता बलराम जाखड़, जो कि लोकसभा के स्पीकर भी रहे हैं, राजस्थान से लोकसभा का चुनाव जीतते थे। तो सुनील जाखड़ को पंजाब का अध्यक्ष बनाने से BJP को लगता है कि राजस्थान जो पड़ोसी राज्य, वहां पर भी BJP को इससे फायदा मिल सकता है। साथ ही वो कांग्रेस से कुछ और भी नेताओं को BJP में ला सकते हैं, ये पार्टी की उम्मीद रही होगी। आंध्र प्रदेश की भी तस्वीरें देख लेते हैं। BJP की यहां पर वैसे तो अधिक ताकत नहीं है। अभी टीडीपी से गठबंधन की बात चल भी रही है। चंद्रबाबू नायडू यहां आकर अमित शाह से मिले भी थे और जहां चंद्रबाबू नायडू की बात करते हैं तो पुरंदेश्वरी भी जो है एन टी रामाराव की बेटी हैं, सांसद रह चुकी हैं, मंत्री भी रह चुकी हैं केंद्र में और कांग्रेस में थी। उन्हें प्रभावी वक्ता माना जाता है। आंध्र प्रदेश की सुषमा स्वराज भी इन्हें कहा जाता है क्योंकि बहुत अच्छा भाषण ये देती हैं। तो नई जिम्मेदारी मिलने के बाद आज सुनील जाखड़ और बाबूलाल मरांडी ने क्या कहा है, आइए सुन लेते हैं।
माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने, अमित शाह जी ने और नड्डा साहब ने जितना बड़ा विश्वास मुझ पे दर्शाया है, मैं समझता हूं कि मेरी उतनी बड़ी जिम्मेवारी बनती है कि सारी पार्टी संगठन को साथ में लेके, हमारे साथियों को साथ लेके पूरी तरह पंजाब में BJP का परचम फहराया जाए।
लोकसभा का चुनाव है, फिर विधानसभा का चुनाव है और हमने जैसा कहा कि मेरी जितनी क्षमता है, मेरी जितनी बुद्धि है, उन सब चीज़ों को संगठन को मजबूत करने में हम लगाएंगे।
वैसे आपको बता दें कि आज ये शुरुआत ही हुई है, जल्दी ही कुछ अन्य राज्यों में भी BJP के नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाएंगे, क्योंकि कई प्रदेश अध्यक्षों का जो कार्यकाल है वो कई महीने पहले ही समाप्त हो चुका है और उनकी जगह नए अध्यक्ष बनाने का काम चल रहा है। जिन प्रदेश अध्यक्षों का कार्यकाल खत्म हो चुका है उन पर भी एक बार नजर डाल लेते हैं। मध्य प्रदेश में वी डी शर्मा, इनका कार्यकाल खत्म हो चुका है। साथ ही कर्नाटक की बात करें तो वहां पर नलिन कुमार कटील, ये भी काफी पहले इनका कार्यकाल समाप्त हो चुका है। तीन वर्ष का कार्यकाल BJP के प्रदेश अध्यक्ष का होता है। केरल की बात करें तो वहां पर के सुरेंद्रन, इनका भी कार्यकाल समाप्त हो चुका है। रविंद्र रैना जम्मू कश्मीर में, इनकी जगह भी चारों की जगह नए प्रदेश अध्यक्ष जल्दी बन सकते हैं। हालांकि वी डी शर्मा को लेकर अभी प्रश्न चिन्ह है, क्योंकि जल्दी ही विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, तो ऐसे में क्या नए अध्यक्ष को इतना समय मिल पाएगा, ये भी एक सोच है जिसके चलते शायद मध्य प्रदेश को लेकर फैसला थोड़ा देर से हो। लेकिन एक जो आज के फैसले को लेकर आलोचना की जा रही है BJP की, वो ये है कि कई ऐसे नेताओं को जिम्मेदारी दी गई है जो कि कांग्रेस पार्टी से BJP में आए हैं। तो कांग्रेस युक्त BJP ये कहा जा रहा है, कांग्रेस के नेता ही इस बारे में सवाल उठा रहे हैं। जैसा कि हमने कहा है, एटेला राजेंद्रन ये कांग्रेस पार्टी से आए, किरण रेड्डी ये तो अविभाजित आंध्र प्रदेश के अंतिम मुख्यमंत्री भी थे, सुनील जाखड़ ये बहुत कद्दावर नेता है, पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और अब BJP पंजाब BJP के अध्यक्ष ये बने हैं, और डी पुरंदेश्वरी ये भी कांग्रेस की सांसद रह चुकी है। तो क्या कांग्रेस युक्त BJP हो रही है, ये भी एक सवाल उठ रहा है। और आज जो फेरबदल किया गया, इसी के साथ साथ केंद्रीय मंत्री परिषद में भी फेरबदल की चर्चा जोर पकड़ रही है। आज नए प्रदेश अध्यक्षों की नियुक्ति के साथ ही ये चर्चा और तेज हो गई है, क्योंकि तेलंगाना के जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं G Kishan Reddy, वो कैबिनेट मंत्री भी हैं। तो क्या एक व्यक्ति एक पद के सिद्धांत के तहत वह मंत्री पद की कुर्सी छोड़ देंगे, ये भी एक सवाल है। और इन्हीं चर्चाओं के बीच आज BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा से कई बड़े नेता और मंत्रियों ने BJP मुख्यालय पर जाकर मुलाकात की है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन भी अब से कुछ देर पहले वहां पहुंची है और इससे पहले केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत वो आज BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिले। भूपेंद्र यादव ने भी मुलाकात की, दोनों ही कैबिनेट मंत्री हैं। इसके साथ कैबिनेट मंत्री किरेन रिजिजू और अर्जुन मेघवाल ने भी आज नड्डा से मुलाकात की है। एसपी सिंह बघेल भी पार्टी अध्यक्ष से मिले। तेलंगाना BJP के पूर्व अध्यक्ष बंडी संजय भी आज उन्होंने नड्डा से मुलाकात की है। इसके साथ ही पूर्व राज्यसभा सांसद और केरल के मशहूर नेता अभिनेता सुरेश गोपी भी BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिले हैं। ये मुलाकातें इसलिए महत्वपूर्ण मानी जा रही क्योंकि जब पिछली बार मंत्रिमंडल में विस्तार और फेरबदल हुआ था तब भी इसी तरह मेल मुलाकात का सिलसिला चला था। माना जा रहा है कि कई वरिष्ठ मंत्री पार्टी संगठन में लाए जा सकते हैं, वहीं राज्य के कई नेताओं को मंत्री भी बनाया जा सकता है। तो ये अटकलें काफी लंबे समय से हैं। हम इस कार्यक्रम में बार बार आपको इस बारे में बताते भी रहे कि क्या क्या BJP के भीतर सुगबुगाहट हो रही है मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के। लेकिन ये होगा या नहीं होगा ये तो अभी हम नहीं बता सकते, लेकिन जो कयास लग रहे हैं उसमें सवाल यही पूछा जा रहा है कि अगर होगा तो आखिर ये कब हो सकता है, क्या समय हो सकता है। आपको बता दें कि पीएम मोदी के दूसरे कार्यकाल में अभी तक केवल एक ही बार यानी जुलाई 2021 में मंत्रिमंडल में फेरबदल हुआ था। तब 12 मंत्रियों को, जिनमें कई कद्दावर मंत्री भी थे, उनकी छुट्टी कर दी गई थी। अब क्या टाइमलाइन हो सकती है उस पर एक बार नजर डाल लेते हैं। संसद का जो मानसून सत्र है वो 20 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इस समय दिल्ली में नहीं है, 7 जुलाई तक वो दिल्ली से बाहर हैं। जहां तक पीएम मोदी की बात करें तो 7 और 8 जुलाई का उनका चार राज्यों का दौरा है। इसके बाद उनकी विदेश यात्रा का कार्यक्रम भी है। दो दिन की विदेश यात्रा पर 12 जुलाई को पीएम नरेंद्र मोदी को फ्रांस जाना है। यानी अगर मंत्री परिषद में फेरबदल होना है तो इसके लिए 9 जुलाई से 12 जुलाई तक का समय मिलता है। तो ये देखने की बात होगी कि क्या इस दौरान ये मंत्री परिषद का विस्तार हो सकता है या नहीं, क्योंकि कहा जा रहा है कि अगर अभी नहीं होगा तो फिर शायद कभी ना हो, कम से कम इस कार्यकाल में, क्योंकि उसके बाद समय नहीं बचेगा, चुनाव सिर पर आ जाएंगे। तो Hot Topic में वक्त एक ब्रेक का। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आज दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस दौरान समान नागरिक संहिता समेत कई मुद्दों पर चर्चा हुई। धामी ने कल गृहमंत्री अमित शाह से भी मुलाकात की थी। पीएम मोदी के साथ करीब दो घंटे चली मुलाकात के बाद मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि समान नागरिक संहिता लागू करने में देरी नहीं होगी, लेकिन इसकी कोई हड़बड़ी भी नहीं है। आपको बता दें कि उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता के लिए एक ड्राफ्ट समिति बनाई गई है, जिसकी रिपोर्ट जल्द ही आने वाली है।
देखिए, अभी तो चूंकि यूसीसी कमेटी का ड्राफ्ट कंप्लीट रूप से हमें नहीं मिला है और उनका ड्राफ्ट जब मिलेगा तो उस पर तभी कुछ कह पाना संभव होगा।
क्या जानकारी है कब तक ये ड्राफ्ट मिल सकता है और कब तक ये उत्तराखंड में लागू हो सकता है?
कब तक कब तक संभव है यूसीसी?
क्योंकि अब ड्राफ्ट।
अब हम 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 बहुत देर भी नहीं करेंगे और जल्दबाजी में जो है ऐसा काम भी नहीं होगा कि जो है कि कोई ऊपर का नीचे हो जाए, इसलिए बहुत सोच समझ कर उस पर काम हो रहा है।
तो Hot Topic में आज इतना ही। नमस्कार।